आज की इस वीडियो में हम लाए हैं 12th class के लिए हिंदी पेपर की तैयारी के लिए महत्वपूर्ण प्रश्न। ये प्रश्न वार्षिक परीक्षा 2024 के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। ये हिंदी के महत्वपूर्ण प्रश्न हमने बच्चों की डिमांड पर दिए हैं, तो आज हम इस वीडियो में महत्वपूर्ण प्रश्न हिंदी के लिए लाए हैं जो कि 12th class के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो देखते हैं, पहला क्वेश्चन है, स्थायी भाव तथा संचारी भाव में अंतर बताइए। अगला क्वेश्चन है, काव्य में ओज गुण किसे कहते हैं? और नेक्स्ट क्वेश्चन है, निर्गुण भक्ति धारा की कोई तीन विशेषताएं लिखते हुए निर्गुण भक्ति धारा के किन्हीं दो कवियों के नाम लिखिए। तो इनका ये आंसर दिया गया है, इनको आप लर्न कर लें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रयोगवादी कविता की चार विशेषताएं लिखिए, ये इसका आंसर है। और नेक्स्ट है, प्रकृतिवादी कविता की चार विशेषताएं लिखिए, ये इसका आंसर दिया गया है। नेक्स्ट है, नई कविता की चार विशेषताएं लिखिए। और ये नेक्स्ट प्रश्न, निबंध को गद्य की कसौटी क्यों कहा जाता है? तो बच्चों इसमें आंसर भी दिए गए हैं, इनको आप लर्न कर लें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीवनी और आत्मकथा में अंतर बताते हुए दोनों विधाओं की एक एक रचना लिखिए। नेक्स्ट नेक्स्ट है, नाटक और एकांकी में अंतर बताइए, ये इसका आंसर दिया गया है। उसके बाद ये राजभाषा किसे कहते हैं, भारत की राजभाषा कौन सी है, ये इसका आंसर दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रभाषा की दो विशेषताएं लिखिए। और नेक्स्ट, मुहावरे और लोकोक्ति में कोई दो अंतर बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संक्षेपण किसे कहते हैं, इसका क्या अर्थ है? बच्चों ये आंसर दिया गया है, लर्न कर लें। नेक्स्ट है, हास्य रस की परिभाषा सो उदाहरण लिखिए, उदाहरण सहित परिभाषा लिखनी है, तो ये इसका आंसर है और ये इसके उदाहरण दिए गए हैं, लर्न कर लें। उसके बाद वीर रस की उदाहरण सहित परिभाषा लिखिए, तो ये इसका आंसर है। नेक्स्ट है, इंटरनेट क्या है, ये इसका आंसर है। और ये प्रश्न क्रमांक 17, मुद्रित माध्यमों में लेखन के लिए ध्यान रखने योग्य प्रमुख बातें कौन-कौन सी हैं, लिखिए, ये इसका आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मौलिक लेखन का आशय क्या होता है? ये इसका आंसर दिया गया है। उसके बाद नाटक किसे कहते हैं? ये इसका आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विपरीतार्थक शब्द युग्म क्या होते हैं? उदाहरण सहित लिखिए। तो बच्चों ये इसका आंसर दिया गया है। नेक्स्ट है, मिश्रित वाक्य किसे कहते हैं? ये इसका आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त वाक्य किसे कहते हैं? ये इसका आंसर है। उसके बाद क्वेश्चन ट्वेंटी थ्री, साहित्य समाज का दर्पण होता है का भाव पल्लवन कीजिए। ये इसका आंसर है। नेक्स्ट है, ईश्वर किसी विशेष धर्म या जाति का नहीं होता का भाव पल्लवन कीजिए। तो बच्चों इसको तैयार करें। नेक्स्ट है, जेब के भरे होने और मन के खाली होने पर मन की क्या दशा होती है? ये इसका आंसर दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट है, मनुष्य की क्षमता किन तीन बातों पर निर्भर करती है, कैसे? तो ये इसका आंसर दिया गया है। नेक्स्ट है, विशेष रिपोर्ट क्या है? विशेष रिपोर्ट कितने प्रकार की होती है? ये इसका आंसर दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निपात किसे कहते हैं? स्पष्ट कीजिए। ये इसका आंसर है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, भाव विस्तार कीजिए, जननी और जन्मभूमि स्वर्ग से भी श्रेष्ठ हैं। तो इसका आंसर देख लेते हैं। ये इसका आंसर दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है, आर्थिक पत्रकारिता सामान्य पत्रकारिता की तुलना में काफ़ी जटिल होती है, स्पष्ट कीजिए। बच्चों ये इसका आंसर है। इनको तैयार कर लें, ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। आगे की क्लास में हम और भी महत्वपूर्ण प्रश्न लाएंगे, तो देखते रहिए, पढ़ते रहिए। Best of luck.